वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो यार, 2000 हो जाएंगे तो मज़ा ही आ जाएगा। तो हेलो एंड welcome back दोस्तों, आज हम आए हैं first day first show Top Gun Maverick का देखने, और इस मूवी को देखने का सोल रीज़न है Tom Cruise भाई साहब। तो हेलो दोस्तों, जैसा कि आप इस शॉर्ट क्लिप से समझ गए होंगे, हम अभी देख के आए हैं top Gun Maverick और ड्रम रोल की आवाज़ होनी चाहिए। ये बहुत ही शानदार फिल्म है। ऐसी एक्शन फिल्म बहुत टाइम से मैंने नहीं देखी थी और इसमें मेन लीड में है Tom Cruise भाई साहब, और भी बहुत सारे एक्टर्स हैं पर Tom Cruise काफ़ी है मोटिवेशन के लिए इस फिल्म को देखने के लिए। तो दोस्तों ये top Gun फिल्म एक एक्शन वॉर फिल्म है और इसमें आपको देखने को मिलेंगे ढेर सारे शानदार से dog fight scenes. Dog fight scene बोले तो फाइटर जेट प्लेन्स जो हवा में करतब दिखाते हैं और आपस में जो लड़ाइयाँ करते हैं ना, वो सारे के सारे सीन्स आपको बहुत ही शानदार तरीके से, बहुत ही अच्छी सिनेमेटोग्राफी के ज़रिए आपको इस फिल्म में देखने को मिल जाएंगे। तो आज हम करने वाले हैं इस फिल्म के बारे में बात, ताकि अल्टीमेटली आप डिसाइड कर सको आपको ये देखनी चाहिए या नहीं। और अगर आप मेरी सलाह सुने और माने तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि ये फिल्म ज़रूर देखिए और ओटीटी पे आने का इंतज़ार मत कीजिए। ये फिल्म सीरियसली थिएटर में देखने वाला एक्सपीरियंस है। और मैं अपनी बात एक और बार रिपीट करूंगा कि ये one of the best dog fight वाली और एक्शन वाली मूवी है बहुत टाइम के बाद। और Tom Cruise तो भाई साहब, उनने इस फिल्म में जो एक्टिंग की है एक नंबर। तो शुरू करते हैं हमारा ये review वीडियो बिना किसी और बकवास के। तो दोस्तों आखिर इस फिल्म की कहानी क्या है, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, हमारी आज की फिल्म sequel है top Gun 1986 में रिलीज़ हुई फिल्म का। तो सबसे पहले मैं कहानी बताना चाहूँगा उस फिल्म की। तो Top Gun जो है वो अमेरिका का एक बहुत ही बड़े लेवल का इंस्टीट्यूट है जहाँ पे ट्रेन किया जाता है पायलट्स को ताकि वो बेस्ट पायलट्स बन सकें और वॉर में अपने करतब दिखा सकें। और हमारा जो 1986 के Top Gun का बैच है उसमें जो टॉप का स्टूडेंट है उसका नाम है Maverick, यानी कि Tom Cruise. अब इस मूवी में फर्स्ट पार्ट में हमें दिखाया जाता है Tom Cruise कैसे एरोगेंट सा है, ईगोइस्टिक सा है, ऑर्डर्स नहीं मानता और अपनी स्किल्स को बढ़ाने की कोशिश करता है। पर इस पूरी मूवी में हमें इमोशनल जर्नी ज़्यादा दिखाई जाती है, फाइट सीन्स बहुत कम होते हैं। उसके बाद हमें दिखाया जाता है कि Tom Cruise के कैरेक्टर यानी कि Maverick के एरोगेंस और ईगोइस्टिक होने की वजह से, ऑर्डर्स फॉलो न करने की वजह से उसका बेस्ट फ्रेंड और उसका जो सहायक pilot होता है, को pilot रूस, उसकी मौत हो जाती है। और फिर उसके बाद Tom Cruise अपने आप को कभी माफ़ नहीं कर पाता और इसके बाद कहानी कंटिन्यू होती है top Gun Maverick में। तो दोस्तों आज की हमारी फिल्म Maverick में ये दिखाया है कि कैसे Tom Cruise अभी भी छोटे मोटे काम कर रहा है नेवी के, पर वो प्रमोशंस नहीं ले रहा ताकि उसको जो उड़ाने का मन है, पैशन है प्लेन उड़ाने का, वो उससे दूर ना हो जाए प्रमोशंस की वजह से।
अब हमारी नेवी को जो नया top Gun के बच्चे मिले हैं, उनको अच्छी ट्रेनिंग देने के लिए एक इंस्ट्रक्टर की ज़रूरत है, जो उन्हें वॉर लेवल की ट्रेनिंग दे पाए, क्योंकि उनके पास आया है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और इमरजेंसी वाला मिशन जो उन बच्चों को, उन पायलट्स को पूरा करना है। तो इसलिए नेवी और ख़ासकर आइसमैन, जो कि Tom Cruise Maverick का पिछली फिल्म का कॉम्पिटिटर और बेस्ट फ्रेंड भी होता है, वो अप्रोच करते हैं Maverick को कि तुम वापस आओ top Gun में और यहाँ के पायलट्स को ट्रेनिंग दो। जब Tom Cruise फाइनली मान जाता है और top Gun में वापस लौटता है तो उसे पता चलता है कि जो उसका बेस्ट फ्रेंड और को pilot था रूस, उसका बेटा भी top Gun में आज मौजूद है। तो जैसा कि हम जानते हैं, Maverick अभी भी खुद को माफ़ नहीं कर पाया है अपने बेस्ट फ्रेंड की मौत के लिए, और अब उसके सामने खड़ा है उसके बेस्ट फ्रेंड का बेटा, जो कि मानता है कि Tom Cruise का कैरेक्टर यानी कि Maverick ही रिस्पॉन्सिबल है उसके पिता की मौत के लिए। तो अब जो इतनी बड़ी इमोशनल प्रॉब्लम है उससे Maverick कैसे फाइट करता है, प्लस मूवी में एक कैरेक्टर नया और इंट्रोड्यूस किया जाता है जिसका नाम होता है पैनी, जो कि हमारे Maverick की एक्स गर्लफ्रेंड है, जो कि लौट चुकी है उसकी लाइफ में। वो एक single mother plus bar owner है, वो उसको कैसे हेल्प करती है वो इस मूवी में आपको देखने को मिलेगा। प्लस अब Maverick को इन पायलट्स को ट्रेन करना है ताकि ये जो इमरजेंसी मिशन है जहाँ पे ये परमानेंटली हंड्रेड परसेंट मर जाएंगे सारे के सारे, सेक्रीफाइस करना होगा इन्हें खुद का, उस मिशन से ये लोग कैसे ज़िंदा लौट पाएँ, क्योंकि ये नहीं चाहता कि इसके बेस्ट फ्रेंड की मौत जैसे हुई थी वैसे उसके बेस्ट फ्रेंड के बेटे की भी मौत हो इस मिशन के दौरान। तो आगे मूवी में क्या होता है, क्या Maverick और रूस्टर की बीच की जो रिलेशनशिप है वो पॉजिटिव वे में जाती है, क्या पैनी और Maverick साथ में लाइफ गुजार पाएंगे आगे फ्यूचर में, और क्या ये लोग इस मिशन से ज़िंदा वापस लौट पाएंगे, ये सब जानने के लिए देखनी होगी आपको ये फिल्म, और वो भी थिएटर में। तो दोस्तों ये थी हमारी इस फिल्म की स्टोरी लाइन स्लैश प्लॉट। अब हम बात करना चाहेंगे इस मूवी के review के बारे में, पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स के बारे में। तो सबसे पहले अगर मैं थीम डिस्कस करूं दोस्तों, तो इस मूवी का मेन थीम टेक्निकली बाप बेटे के बीच की जो इमोशनल रिलेशनशिप है उसी के ऊपर है। Maverick हालांकि उसका रियल बाप नहीं है, पर बाप के रोल में ही है इस पूरी मूवी के दौरान। वो उसको बहुत सारी प्रॉब्लम से बचाता है, बहुत स्ट्रिक्टली ट्रेन करता है ताकि वो उस मिशन से रूस्टर हमारा जिंदा वापस लौट पाए। अब अगर मैं पॉजिटिव पॉइंट्स की बात करूं तो पहला पॉजिटिव पॉइंट इस मूवी का मुझे लगा वो है राइटिंग डिपार्टमेंट। मतलब top Gun फर्स्ट पार्ट भी और सेकंड पार्ट भी, इसको बनने में बहुत बड़ा टाइम लगा। उसका रीज़न आपको विकिपीडिया पे मिल जाएगा, क्योंकि डायरेक्टर जो थे, जो मेन मतलब बंदा था इस मूवी को बनाने वाला, उसने सुसाइड वगैरह कर लिया था वगैरह वगैरह। पर इस राइटिंग डिपार्टमेंट ने बहुत अच्छा काम किया है, फर्स्ट पार्ट में भी सेकंड पार्ट में भी। टेक्निकली ये दोनों ही movies war slash action films हैं, पर वॉर स्लैश एक्शन से ज़्यादा जब थिएटर से आप वापस निकलते हैं तो आपको याद रहती है इनकी जो इमोशनल बॉन्डिंग थी सबकी। इमोशनल लेवल पे इस फिल्म में क्या चल रहा है वो सब देख के आपको और वो सब रियलाइज़ करके बहुत अच्छा लगता है। जैसे कि राइटर्स ने बहुत अच्छी चीज़ की, इसमें जो आइसमैन का कैरेक्टर है पार्ट टू में, पार्ट वन में भी वो हमारे Tom Cruise का पूरी मूवी के दौरान कॉम्पिटिटर होता है, मूवी के एंडिंग में वो दोनों अच्छे दोस्त बन जाते हैं और उनकी दोस्ती को इस फिल्म में प्रॉपर क्लोजर मिला। आइसमैन की डेथ हो जाती है किसी रीज़न से, तो Tom Cruise के कैरेक्टर Maverick पे जो इम्पैक्ट पड़ता है वो इस मूवी में बहुत अच्छे तरीके से राइटर्स ने दिखाया। तो राइटर्स ने बहुत शानदार किया, काम किया है प्लॉट के साथ प्लस कैरेक्टर्स के साथ। दूसरा पॉजिटिव पॉइंट तो ऑब्वियस सा है दोस्तों, वो है हमारा एक्टिंग डिपार्टमेंट। और ये मूवी देखने का सोल पर्पस मेरा तो था Tom Cruise, उसके अलावा भी अच्छे अच्छे एक्टर्स हैं। जो वो पेनी के रोल में एक्ट्रेस है वो बहुत ही फेमस है। उसके अलावा जो रूस्टर के रोल में जो बंदा आया है नया, वो भी बहुत ही शानदार आज के ज़माने का एक्टर है। तो ओवरऑल देखा जाए तो एक्टर्स बहुत अच्छे हैं। और मेन मैं बताऊं, एक्टिंग इस मूवी का मेन वो नहीं है, मेन पर्पस या मेन थीम नहीं है। एक्टिंग के अलावा जो dogfights एंड ऑल हैं वो हैं, और वही है हमारा तीसरा पॉजिटिव पॉइंट कि इन्होंने जो एक्शन सीक्वेंसेस दिखाए, इनके जो एक्शन डायरेक्टर ने बहुत ही शानदार ये सारे के सारे सीन्स दिखाए cinematographer की मदद से, वो सब देख के बहुत मज़ा आता है। और इसीलिए मैं आपको फिर से रिकमेंड करूंगा कि आप ये जाइए मूवी जल्दी से एक या दो हफ्ते के अंदर थिएटर में देख लीजिए। अब नेगेटिव पॉइंट मैं यही बोलूँ तो मैं बोलूँगा थोड़ी सी ये ड्रैग है film as compare to theatre में रिलीज़ होने वाली बाकी फिल्म्स के मुकाबले। जैसा कि मैंने पहले देखी, इससे डॉक्टर स्ट्रेंज देखी थी थिएटर में जाके, तो डॉक्टर स्ट्रेंज में एक भी ऐसा सीन नहीं आता कि आपको लगता है कि आंखें स्क्रीन से हटा लो, पर इस फिल्म में Maverick में थोड़े बहुत ऐसे सीन्स ज़रूर आते हैं। तो ओवरऑल मैं बोलूँ दोस्तों तो यही था हमारा review वीडियो। मैं तो आपको यही रिकमेंड करूँगा कि प्लीज़ जाके मूवी देखिए, एंजॉय कीजिए। फैमिली के साथ भी आप जा सकते हैं, दोस्तों के साथ भी जा सकते हैं, और जल्दी से जल्दी जाके थिएटर में ये फिल्म देखिए। कैसा लगा आज का हमारा ये वीडियो आप कमेंट करके बताइए, लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए अगर आप चाहते हैं कि पार्ट थ्री भी आए top Gun का। मिलते हैं अगले वीडियो में। साइनिंग ऑफ, Naam KABIR, टाटा, बाय बाय।